तोजी फुशिगुरो को तो हम लोग सीजन टू के पार्ट वन में देखा ही है और हम लोग जानते हैं कि ये कितना पावरफुल कैरेक्टर है। लेकिन उसी के साथ साथ आज जुजुत्सु काइसन की दुनिया का जो हाल है वो तोजी के वजह से ही है। बंदा सिर्फ इसलिए इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि वो फुशिगुरो का बाप है, बल्कि इस बंदे ने लगभग गोजो को मार दिया था और इसी के चलते गोजो फिजिकली इवॉल्व कर पाया और बेहतर बन पाया। मगर इतने सारे कांड मचाने के बाद भी डैडी टोजी मारा जाता है, लेकिन उसे शिबुया आर्क के दौरान फिर से रिजरेक्ट किया जाता है। और इस आर्क में हमें तोजी का ट्रू पावर देखने को मिलता है कि भाई अगर वो आउट ऑफ कंट्रोल निकल जाता है तो भाई वो कितना सारा डैमेज कर सकता है। और तोजी जिस तरह से एक स्पेशल ग्रेड की पिटाई करता है ना भाई, चलो यार अब शुरू से शुरुआत करते हैं। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को शिबुया के ऊपर एक 400 मीटर का कर्टन ड्रॉ किया जाता है, जिसमें टोक्यो के कई सारे लोग कैद हो जाते हैं। कई सारे जुजुत्सु सॉर्सरर्स को ग्रुप में डिवाइड करके कर्टन के बाउंड्री पर तैनात कर दिया जाता है। सातोरू गोजो के सील हो जाने के बाद सारे ग्रुप्स गोजो को रेस्क्यू करने के लिए कर्स स्पिरिट का सामना करते हैं। इनो, फुशिगुरो और यूजी कर्टन को ब्रेक करने के लिए शिबुया के सबसे टॉप टावर पर जाते हैं, जहां पर कर्टन के कास्टर्स पॉसिबली हो सकते हैं। टावर पर पहुंचकर वो देखते हैं कि वो सही थे। एक बूढ़ी औरत ओगामी, आवासाका और उसकी ग्रैंडसन तीनों ने ही कर्टन को रेज किया था और यहीं से फाइट की शुरुआत होती है। फुशिगुरो अपने शिकिगामी नॉय का इस्तेमाल करता है, जहां पर नॉय और यूजी एक रस्से से आवासाका को बांधकर बिल्डिंग से नीचे फेंक देता है। बिल्डिंग से नीचे कूदने पर यूजी एक खिड़की को तोड़कर बच जाता है, लेकिन आवासाका डायरेक्टली नीचे गिर जाता है। लेकिन सरप्राइज सरप्राइज उसे कुछ नहीं होता। अब यहाँ से Fushiguro and Yuji versus Awasaka का फाइट होता है, लेकिन हमारा फोकस ये नहीं बल्कि तोजी का रिवाइवल है, तो उसी की तरफ आगे बढ़ते हैं। ग्रैंडमा ओगामी किसी एक टाइप के मंत्र को जप कर रही थी और उसका ग्रैंडसन इनो के सामने आगे बढ़ता है, जहां पर हमें इनो का फाइटिंग टेक्निक देखने को मिलता है। इनो को तो तुम लोग जानते ही होंगे, उसे सीजन वन और जेजे के जीरो मूवी में दिखाया गया था। इनो यहाँ पर एक मास्क पहन लेता है और ऑस्पिशियस बीस्ट समन नंबर वन काइची को एक्टिवेट करता है। असल में बात यह है कि इनो फाइट के दौरान अपने चेहरे को ढक देता है, जिससे कि वो एक स्पिरिचुअल मीडियम बन जाता है, जिसके थ्रू वो चार ऑस्पिशियस बीस्ट के एबिलिटीज को समन कर सकता है। मतलब कि इनो चार डेडली अटैक्स कर सकता है एंड वो इसलिए ग्रेड टू सॉर्सरर है, है ना। इनो बार बार अटैक तो कर रहा था, लेकिन ग्रैंडसन अपने ग्रैंडमा को बचाने के लिए या तो उसके अटैक्स को डॉज कर रहा था या फिर अपने बॉडी का इस्तेमाल करके ग्रैंडमा ओगामी को गार्ड कर रहा था। मतलब कि ग्रैंडमा ओगामी किसी एक चीज की तैयारी कर रही थी और ग्रैंडसन उन्हें प्रोटेक्ट कर रहा था। अब अचानक से ग्रैंडमा का रिचुअल कंप्लीट हो जाता है और ग्रैंडसन अपने मुंह में एक पिल को डालकर खा जाता है और फिर ग्रैंडमा कहती है तोजी जेनिन। इनो उन पर हमला करता है, लेकिन ग्रैंडसन उसके अटैक को अपने हाथ से रोक लेता है, जो कि अब धीरे धीरे तोजी जैसा दिखने लगा था। तो आखिरकार यहाँ पर क्या हो रहा है? असल में ग्रैंडमा ओगामी अपने ग्रैंडसन के बॉडी को सीएंस टेक्निक से एक होस्ट बनाकर तोजी के बॉडी इंफॉर्मेशन को समन करती है, ताकि उसका ग्रैंडसन तोजी के पावर्स का इस्तेमाल कर सके। अब इनो यहाँ पर समझ जाता है कि भाई किसी एक खतरनाक इंसान का खाता खोला है इन्होंने, और वो जल्दी से अपना चौथा अटैक करने जाता है, लेकिन तोजी के पावर्स के चलते ग्रैंडसन एक झटके में इनो का मास्क उतार देता है और इनो के मुंह पर लगातार मुक्के मारता जाता है। अब तक फुशिगुरो और यूजी की फाइट खत्म हो चुकी थी और उन्होंने कर्टन को भी हटा दिया था। तभी वो लोग बिल्डिंग से इनो के बॉडी को नीचे गिरते हुए देखते हैं। यूजी इनो के बॉडी को पकड़ लेता है जो कि अभी भी जिंदा था लेकिन बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन में था। बिल्डिंग के ऊपर ग्रैंडमा ओगामी अपने ग्रैंडसन से कहती है कि जाओ जाकर बाकी सारे सॉर्सरर्स को मार गिराओ, लेकिन ग्रैंडसन अब कहता है अबे बुढ़िया तुझे क्या लगता है तू किसे ऑर्डर कर रही है। ओगामी चौंक जाती है। उसने वर्स्ट केस सिनेरियो को अवॉइड करने के लिए तोजी के सोल को समन नहीं किया था, क्योंकि जैसा कि हम लोग जानते हैं कि soul forms the body. Toji का सोल अगर ग्रैंडसन के बॉडी में आ जाता तो ग्रैंडसन की बॉडी ही ट्रांसफॉर्म कर जाती, लेकिन ये सारे रूल सिर्फ नॉर्मल इंसानों के लिए ही एप्लीकेबल है। लेकिन क्या तोजी नॉर्मल है? नहीं ना। तोजी के सिर्फ बॉडी इंफॉर्मेशन के सामने ही ग्रैंडसन की सोल हार जाती है। अब क्योंकि तोजी को समन ही किया गया था सॉर्सरर्स को मारने के लिए, तो तोजी एक मुक्के के साथ ग्रैंडमा ओगामी को मार देता है, because वो भी एक सॉर्सरर थी। ग्रैंडमा ओगामी का टेक्निक उनके डेथ के बाद भी काम करता है, मतलब कि जब तक ग्रैंडसन की बॉडी पूरी तरीके से बर्बाद नहीं हो जाती तोजी रुकने नहीं वाला है। और क्योंकि सिर्फ तोजी के किलिंग नेचर के बॉडी इंफॉर्मेशन को ही समन किया गया था, तोजी अब अपने सामने जिसको भी देखेगा वो उसको मार गिराएगा। Now fast forward to chapter 106, Maki Zenin clan's present head Naobito और नानामी तीनों का सामना होता है डैगन से। ये बंदा तो याद ही होगा। नाओबितो डैगन पर एक जोर का मुक्का मारता है और डैगन उल्टी कर देता है उन सारे इंसानों को जिनको उसने खाया था। अब डैगन को यहाँ पर हानामी की याद आती है, जिसको स्पॉइलर अलर्ट गोजो ने सील होने से पहले मार दिया था। हानामी के याद आने पर डैगन को बहुत ही गुस्सा आता है और वो अपने ट्रू फॉर्म को रिवील करता है, लेकिन ये विलगैक्स का बच्चा कौन है? एनीवेज डैगन अपना एक वाटर ऑर्ब अटैक करता है जिससे कि पूरा फ्लोर पानी से भर जाता है। नानामी और माकी दोनों ही डैगन पर हमला करते हैं और नाओबिटो उसे टच करता है और अपने प्रोजेक्शन सॉर्सरी को स्टार्ट करता है। प्रोजेक्शन सॉर्सरी एक ऐसे टाइप का टेक्निक है जिससे कि यूजर के ओपोनेंट को टच करने पर वो ओपोनेंट या तो 24 फ्रेम्स पर सेकेंड या शॉर्ट में 24 एफपीएस में मूव करता है या फिर एक सेकंड के लिए एक ही फ्रेम में लॉक हो जाता है, जिससे कि उस पर अटैक करना आसान हो जाता है और यूजर काफी स्पीड में मूव कर पाता है। नाओबितो डैगन को एक फ्रेम में लॉक कर देता है और नानामी उस पर अटैक करता है। अब अपने आप को फर्दर अटैक से बचाने के लिए डैगन अब अपने चारों ओर एक वाटर शील्ड बना लेता है। तीनों सॉर्सरर्स ये रियलाइज करते हैं कि डैगन की कर्स एनर्जी बहुत ही ज्यादा है और उसको हराने का बस एक ही तरीका है, डैगन के अटैक करने से पहले ही उसको मार मार के उसका भरता बना दिया जाए। अब तीनों सॉर्सरर्स मिलकर खतरनाक स्पीड से डैगन पर हमला करते हैं और डैगन की बैंड बजा देते हैं।
लेकिन तभी डैगन अपना डोमेन एक्सपैंड करता है और देखते ही देखते सभी लोग एक बीच पर पहुंच जाते हैं। अगर तुम लोगों ने जुजुत्सु काइसेन सीजन वन को ध्यान से देखा होगा तब तुम्हें याद होगा कि ये वही जगह है जहां पर गेटो अपने कर्स स्पिरिट के साथ मीटिंग रखता था। मतलब कि डैगन की पावर इतनी ज्यादा है कि वो काफी लंबे टाइम के लिए भी अपने डोमेन एक्सपेंशन को कंटिन्यू कर सकता है। एनीवेज, उस डोमेन के अंदर घुसते ही नानामी और माकी पर हमला होता है। वो हमला इतना तेज था कि घायल होने के बाद उन्हें समझ में आता है कि हमला हुआ है। ये बेसिकली एक पिराना शिकिगामी अटैक था जो कि बहुत ही ज्यादा फास्ट था, लेकिन नाओबितो को इससे कुछ भी नहीं होता है because वो secret art falling blossom emotion का इस्तेमाल कर रहा था। ये सीक्रेट आर्ट एक एंटी डोमेन टेक्निक है जो कर्स टेक्निक के साथ मिलकर गारंटीड हिट पर ही काउंटर अटैक कर देता है। जैसा कि तुम लोग देख सकते हो कि नाओबितो के पीछे पिराना कटा पड़ा हुआ है। नाओबितो के ताकत को देखने के बाद डैगन डिसाइड करता है कि वो अपना 70% अटैक नाओबितो पर टारगेट करेगा और 30% नानामी पर। डैगन अपना endless stream of shikigami death swarm का इस्तेमाल करता है, जिससे कि नानामी और नाओबितो बहुत ही दूर जंगलों के बीच जाकर गिरते हैं। माकी और डैगन दोनों फाइट करते हैं और डैगन माकी पर अपना क्रिटिकल हिट करने जाता है, लेकिन तभी वहां पर फुशिगुरो पहुंच जाता है अपने domain expansion chimera shadow garden से। फुशिगुरो माकी को उसका प्लेफुल क्लाउड्स वाला कर्स्ड वेपन देता है। सीजन वन में हम लोगों ने माकी को प्लेफुल क्लाउड्स को इस्तेमाल करते हुए देखा था और जेजे के जीरो में हम लोगों ने गेतो को प्लेफुल क्लाउड्स को इस्तेमाल करते हुए देखा था। माकी प्लेफुल क्लाउड से डैगन पर जोर का हमला करती है और उससे डैगन पर इंजरी भी आती है, लेकिन वो हील हो जाता है। फिलहाल के लिए डेथ स्वार्म इनएक्टिव था क्योंकि फुशिगुरो का डोमेन एक्सपेंशन डैगन के डोमेन एक्सपेंशन को नलिफाई कर रहा था। डैगन फुशिगुरो को मारने जाता है, लेकिन अहम वक्त पर नानामी, जो कि बहुत घायल हो गया था, आकर उसे बचाता है। साइड से माकी और नाओबितो भी आकर डैगन पर हमला करते हैं। नाओबितो का एक हाथ कट चुका था, लेकिन बंदा झुका नहीं। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि मेगुमी की कर्स एनर्जी खत्म हो रही थी। फुशिगुरो का प्लान था अपने डोमेन को डैगन के डोमेन के कॉर्नर तक शिफ्ट करना और एक होल को कुछ सेकंड्स के लिए क्रिएट करना ताकि वो लोग वहां से एस्केप कर सके। जीतने का चांस अभी भी बाकी था। नानामी प्लान को समझकर माकी और नाओबितो को पास बुलाता है। डैगन पहले उनका प्लान समझ नहीं पाता, लेकिन जब उसे समझ में आता है तब वो उन्हें रोकने जाता है। यहाँ पर फुशिगुरो ने डैगन के डोमेन एक्सपेंशन में एक होल क्रिएट कर दिया था। सभी लोग होल के अंदर कूदने जाते हैं, लेकिन तभी वहां से एक बंदा बाहर निकलता है। वो बंदा तोजी था। कोई भी उसे पहचान नहीं पाता है एक्सेप्ट फॉर नाओबितो, जो उसे घोस्ट कहता है। तोजी माकी के प्लेफुल क्लाउड्स को उसके हाथों से छीन लेता है और डैगन की तरफ आगे बढ़ता है। डैगन अपना शार्क अटैक करता है, लेकिन तोजी शार्क और डैगन दोनों को ही बर्बाद कर देता है। डैगन देखकर चौंक जाता है कि भाई ये क्या शक्ति है।
वो अपना पिराना अटैक करता है, लेकिन तोजी और भी तेजी से सारे पिराना को मार देता है। डैगन तो समझ ही नहीं पा रहा था कि आखिरकार ये हो क्या रहा है। डैगन अपने अब तक के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट दो शिकिगामी को बाहर निकालता है, लेकिन तोजी उनकी भी बैंड बजा देता है। प्लेफुल क्लाउड्स का प्योर स्ट्रेंथ उसके वील्डर पर डिपेंड करता है और अब उस वेपन को तोजी वील्ड कर रहा था। What a deadly combination. Toji अब प्लेफुल क्लाउड्स को अपने में ही रब करता है और उन्हें शार्प कर देता है। डैगन भागने की कोशिश करता है, लेकिन तोजी अपने वेपन को स्पीड के साथ डैगन के सर में घुसा देता है। डैगन एक और अटैक करने जाता है, लेकिन उससे पहले ही तोजी उसके सर का चीथड़े कर देता है। तोजी डैगन के सर पर इतने छेद करता है कि डैगन वहीं पर मर जाता है और देखते ही देखते सभी लोग डैगन के डोमेन एक्सपेंशन से बाहर निकल जाते हैं। तोजी ने अकेले ही एक स्पेशल ग्रेड कर्स स्पिरिट को मार दिया था, जिसको चार वेल ट्रेन सॉर्सरर भी हरा नहीं पाए। अब तोजी अपने लाइटनिंग स्पीड से फुशिगुरो को बिल्डिंग से बाहर खींच कर लाता है। फुशिगुरो रियलाइज करता है कि इसकी स्पीड तो सीजन वन के सुकुना से भी ज्यादा है। फुशिगुरो सोचने लगता है कि वो कैसे इस बंदे को हरा सकता है। अपने प्लान को विजुअलाइज करते हुए उसे सुकुना का प्रेजेंस शिबुया में फील होता है, मतलब कि शिबुया के किसी कोने में सुकुना प्रकट हुआ है। फुशिगुरो तभी अपना रैबिट एस्केप यूज करता है, जिससे कि चारों तरफ रैबिट्स भर जाते हैं, लेकिन तोजी रैबिट्स को बीच से काटते हुए फुशिगुरो पर हमला करता है और फुशिगुरो किसी तरीके से उसके अटैक को डॉज करता है। फुशिगुरो बचकर भागने लगता है और सोचता है कि जितना भी ये फाइट लंबा खिंचेगा उतना ही हालात बिगड़ते जाएंगे। उसे अपने इंजुरीज को लिमिटेड रखना होगा ताकि शोको उसे ट्रीट कर सके और ट्रीटमेंट के जल्द ही बाद वो फाइट में वापस आ सके। तोजी फुशिगुरो पर एक डेडली अटैक करने जाता है और फुशिगुरो अपने शैडो टेक्निक से तोजी के फुटिंग को बिगाड़ देता है, जिससे कि फुशिगुरो के वाइटल ऑर्गन्स डेडली इंजुरी से बच जाते हैं। और तभी तोजी को एक फ्लैशबैक याद आता है, जहां पर तोजी फुशिगुरो को जेनिन क्लैन के पास बेचने का डील कर रहा था और यहाँ पर हमें तोजी के असली फीलिंग्स दिखते हैं कि वो फुशिगुरो से कितना प्यार करता है। उसने फुशिगुरो को इसलिए बेच दिया था क्योंकि उसके पास पोटेंशियल था, अनलाइक तोजी जिसके पास भी कर्स टेक्निक होती है। जेनिन क्लैन उसकी बहुत रिस्पेक्ट करता है, एक ऐसा रिस्पेक्ट जो तोजी को कभी नहीं मिला। प्रेजेंट टाइम में तोजी मेगुमी से उसका नाम पूछता है तो मेगुमी कहता है फुशिगुरो। तोजी समझता है कि गोजो ने मेगुमी को जेनिन क्लैन से बचा लिया था और गुड फॉर you कहते हुए वो अपने आप को मार देता है टू प्रोटेक्ट his child, क्योंकि समनिंग के कारण वो सभी को मार देता। वेल, इसी के साथ ये वीडियो यहीं पर खत्म हो जाती है और अगर तुम्हें और भी जुजुत्सु काइसेन के कंटेंट देखना है कि भाई सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कर्स टेक्निक क्या है, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट डोमेन एक्सपेंशन कौन से हैं और सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कैरेक्टर कौन से हैं, तो इस वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल Wonder Wolf को सब्सक्राइब कर देना, because ऐसे वीडियोस और भी आने वाली हैं। इसी के साथ अगर तुम लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हो तो ये रहा मेरा इंस्टाग्राम आईडी, जहां पर मैं वीडियो गेम्स और एनिमे को लेकर कुछ कंटेंट पोस्ट करते रहता हूं। सो या follow me on Instagram and मैं मिलूंगा तुम लोगों से अपने नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए गुड बाय।